आईपिल 2021 के छेटवे मुकावले में संड्राइजर सेधरबाद को एक और हार का सामना करना पड़ा आपको बता दे डैविड वर्नर की कपतानी वाली संड्राइजर सेधरबाद अभी तक दो मुकावलों में से दोनों ही मुकावले हारी है रोयल चलेंजर्स गंगलूर के खिलाब खेले गए मैच में संड्राइजर सेधरबाद सिर्फ 150 रनों का लक्ष हासिल नहीं कर पाई हैधरबाद की बल्लेवाजी बुरी तरह से फ्लॉप सावेत हुई डैविड वर्नर को छोड़ कर कोई भी बल्लेवाज प्रभावित नहीं कर पाया हाला कि मरीज पांडे ने 38 रन बनाए लेकिन उन्होंने 49 गेंदों का सामना किया इसके अलावा हैधरबाद के बैरिष्टो अब्दुल समद बजय संतर सभी बल्लेवाजों ने निरास किया और इसी बजय से हैधरबाद को हार का सामना करना पड़ा संराइजर सेधरबाद का अगला मुकावला 17 अपरेल को 47,7 बजे से ममबई इंडियम्स के खिलाप खेला जाएगा ये मैच चैनलाई में खेला जाएगा जो की 47,7 बजे सुरू होगा आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे संराइजर सेधरबाद की टीम में क्या क्या बदलाओ हो सकते हैं और आपको कौन सी प्लेंग लेबन मैच के दोरान खेलती हुई नजर आ सकती है वीडियो को पूरा देखिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें अगर हम बात करें मंबई इंडियम्स के खिलाप होने वाले मैच में कौन से खिलाड़ी बाहर हो सकते हैं तो रिद्धिमान साहा की जग है कैन बिलियम सन को मौकाद दिया जा सकता है, बिजय संकर का प्रदर सन ने रासजनक रहा है, उनकी जग है यूबा प्रियम गर्ग टीम में सामिल हो सकते हैं, जैसन होल्डर की जग है अनुहवी केदार जाधों को मौकाद दिया जा सकता है, के अगर हम संट्राइजर सहदरवाद की टीम की बल्लेवाजी में पदलाओ आपको देखने को मिल सकते हैं हाला कि गैंदवाजी में कोई भी बल्लाओ देखने को नहीं मिलेगा अगर हम संट्राइजर सहदरवाद की प्लेइंग लेवन के बारे में बात करें आपकी राय में मॉंबई इंडियम्स के खिलाब होने वाले मैच में संट्राइजर सहदरवाद की की में क्या क्या बदलाओ होने चाहिए आपके हिसाब से बेश्ट प्लेइंग लेवन क्या होगी आप अपनी राय नीचे कमेंट करें चैनल को सब्सक्राइब मिली किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें